डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel StudyWithDular में। तो बच्चों, हमारे पास है चैप्टर 8, ये क्लास 2 का इंग्लिश बुक है और इसमें एक प्यारा सा पोएम दिया हुआ है, my mother is a good lady, मेरी माँ एक बहुत ही अच्छी महिला है। तो हर बच्चे को अपनी माँ सबसे प्यारा लगता है और हर माँ को अपने बच्चे जो होते हैं वो, वो बहुत प्यारे होते हैं। वो जब छोटे होते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्यारे होते हैं। माँ अपने बच्चों को छोड़कर ज़्यादा देर तक नहीं रह सकती। उसी तरह का एक पोएम दिया हुआ है यहाँ पे, इसको हम लोग पढ़ेंगे, इसको जानेंगे कि यह पोएम क्या कह रहा है और इसके क्वेश्चंस जो दिए हुए हैं उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। My mother is a good lady, मेरी माँ एक बहुत ही अच्छी महिला है। Early she wakes me daily, वह रोज़ सुबह जल्दी सुबह मुझे जगा देती है। My father is a gentleman, मेरे पिताजी एक सज्जन व्यक्ति हैं। He always helps the poor man, वे हमेशा गरीबों की मदद करते हैं। My brother is a good boy, मेरा भाई एक अच्छा लड़का है। He always takes enjoy, वह हमेशा मस्ती करता है, वह आनंद करता है। My sister has a doll, मेरी बहन के पास एक गुड़िया है। It always likes to roll, और वह हमेशा उससे खेलना पसंद करती है। छोटी बच्ची को गुड़िया से खेलना काफ़ी पसंद होता है। वह हमेशा गुड़िया को अपने गोद में लिए हुए रहती है, उसके लिए कपड़े बना देती है, उसको नहा देती है, उसको बाल झाड़ देती है। इस तरह से छोटी बच्ची को काफ़ी पसंद होता है। My grandfather is strong at and tight, मेरे दादाजी बहुत ही मजबूत और सख्त हैं। But he never likes to fight, लेकिन उन्हें लड़ाई करना कभी भी पसंद नहीं है। I have a lots of friends, मेरे पास बहुत सारे दोस्त हैं, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं। They are always with helping hands, और उनके हाथ हमेशा दूसरों के मदद के लिए तैयार रहते हैं। मतलब वे लोग हमेशा दूसरों के मदद के लिए तैयार रहते हैं। I always like such friends, मैं हमेशा इस तरह के दोस्त पसंद करता हूँ। Whoever likes to do good deeds, जो हमेशा अच्छे कार्य करने के लिए पसंद करते हैं। इस तरह से यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। देखिए इसमें न्यू वर्ड्स कुछ दिए हुए हैं, आप इन सभी वर्ड्स को पढ़कर याद कर लेंगे। Lady, always, poor, strong, deeds, wake, help, grandfather, tight, roll. Next page में देखते हैं, यहाँ पे इसका क्वेश्चंस दिया हुआ है, एक्सरसाइज। देखिए यहाँ पे एक्सरसाइज है, use these words in your own sentence. यहाँ पे इसका सेंटेंस बनाना है। Early, good, gentle, poor, always, like. Sentence आपको मैं स्क्रीन पे दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, तो यहाँ पे देखिए क्या है, I am a good boy. तो यहाँ पे गुड जो कि एडजेक्टिव वर्ड है, क्वालिफाइंग वर्ड, एडजेक्टिव वर्ड कहा जाता है उसको, तो उसको वहाँ से छांट के निकालना है, अलग लिखना है। My mother is very gentle, तो जेंटल जो है यहाँ पे लिख देंगे हम। He always helps the poor man, तो यहाँ पे पुअर मैन, तो पुअर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद Mohan Babu is a rich person, तो यहाँ रिच आ जाएगा। Shyam is a bad boy, तो यहाँ पे बेड आ जाएगा। और राधा इज़ वेरी ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुल यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे आ गया इसका questions, who is a good lady, तो my mother is a good lady, इस तरह का आंसर बनेगा। तो आंसर मैं आप लोगों को स्क्रीन पर लिख के दे दूंगा। What does the mother do, माँ क्या कर रही है। Who is a gentleman and what does he do, gentleman कौन है और वे क्या कर रहे हैं। Who is a good boy and what does he do, कौन एक अच्छा लड़का है और वह क्या कर रहा है। Who has a doll, किसके पास एक गुड़िया है। Who never likes to fight, किन्हें लड़ाई करना कभी भी पसंद नहीं है। तो इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे सारे आंसर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हमें नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।